पृथ्वी पर कई प्रकार के जीव हैं, बहुत सारे तरह के जानवर हैं, इन सबको के एनिमल किंगडम में रखा गया है। अगर आप जीव जगत का क्लासिफिकेशन पढ़ते हैं, एनिमल क्लासिफिकेशन पढ़ते हैं, तो आप एनिमल किंगडम में बहुत सारे फाइलाज को भी पढ़ते हैं। उन फाइलाज में कॉर्डेट्स आते हैं। सबसे लास्ट वाला जो फाइला है वो कॉर्डेटा का है। कॉर्डेटा में दो प्रकार के जीव आते हैं, दो प्रकार के जानवर, वर्टिब्रेटा और नॉन वर्टिब्रेट्स। वे जीव जिसमें वर्टिब्रल कॉलम प्रेजेंट होता है। तो यहाँ पे हम वर्टिब्रेट्स के बारे में, उनके पास किस प्रकार का हृदय है उसके बारे में बात करेंगे। हमने पहले पढ़ा है कि जो वर्टिब्रेट्स हैं उनमें क्लोज Circulatory system पाया जाता है, बंद परिसंचरण तंत्र पाया जाता है। अब ये जो वर्टिब्रेट्स हैं यानी वे जीव जिनके पास वर्टिब्रल कॉलम है, ठीक है, वर्टिब्रल कॉलम ये पीठ की रीढ़ की हड्डी होती है, ठीक है, वही वर्टिब्रेट, वर्टिब्रेट है। तो जिन जीवों में ये प्रेजेंट होता है वो है फिशेस, एम्फीबियंस, रेप्टाइल्स, मैमल्स और बर्ड्स, ठीक है। बर्ड्स और मैमल्स, मैमल्स को लास्ट सबसे हायर कैटेगरी माना जाता है। तो फिशेस में, एम्फीबियंस में, रेप्टाइल्स में, बर्ड्स में, मैमल्स में किस तरीके का हार्ट पाया जाता है, इस पर हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले बात तो हम बता दें कि जितने भी कॉर्डेट्स हैं उनके पास जो हार्ट है वो मस्कुलर हार्ट होता है, मस्कुलर चैम्बर्ड हार्ट होता है, मसल से बना हुआ खंड खंड वाला हार्ट होता है, ठीक है। उसमें जैसे बॉक्स होता है वैसे ही उसमें खंड होते हैं। तो कितने खंड होते हैं, किस, किस प्रकार के वर्टिब्रेट में कितने खंड हैं, उसके बेसिस पे हम यहाँ पे देखते हैं। सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि जो हार्ट है उसके जो चैम्बर्स हैं उनको हम एट्रियम और वेंट्रिकल कहते हैं, ठीक है, आलिंद और निलय। उसको हम डिटेल में समझते हैं जब हम अभी हृदय का संरचना पढ़ेंगे ह्यूमन हार्ट का, तब उसको और डिटेल में, डिटेल में समझेंगे। तो यहाँ पे सिर्फ आपको ये याद रखना है कि कितने कितने चैम्बर्स हैं, किस एनिमल के हार्ट में कितने चैम्बर्स हैं, ये आपको याद में या आपको दिमाग में रखना है, ठीक है। जब मछलियों की बात करते हैं तो मछलियों में दो चैम्बर्ड हार्ट होता है। दो चैम्बर्ड है मतलब एक आलिंद होगा और एक निलय होगा, एक होगा एट्रियम और एक वेंट्रिकल, ठीक है। ये आपको याद में रखना है कि मछलियों के पास दो चैम्बर्ड वाला हार्ट है, दो खंड वाला हार्ट है। एम्फीबियंस के बाद थ्री, थ्री चैम्बर्ड हार्ट है, ठीक है। एम्फीबियंस में जो हार्ट होता है उसमें दो एट्रिया रहेगा और दो वेंट्रिकल, मतलब दो आलिंद और दो निलय, ऐसे दो बॉक्सेस समझिए, ये दो आलिंद और ये एक निलय, ठीक है, ऐसे रहेगा। और रेप्टाइल्स, रेप्टाइल्स में अच्छा एम्फीबियंस में क्या आ जाएंगे, जितने भी उभयचरी जीव हैं वो एम्फीबियंस हैं, जो पानी में भी रहते हैं ज़मीन पे भी रहते हैं, जैसे कि एक कॉमन एग्जाम्पल है मेढक का। उसके बाद रेप्टाइल्स आते हैं। रेप्टाइल्स मतलब जैसे जो सरीसृप हैं, सांप है और आप गार्डन लिजार्ड है, छिपकलियाँ हैं, ये सब रेप्टाइल्स में आ जाते हैं। रेप्टाइल्स में भी थ्री चैम्बर्ड हार्ट होता है एम्फीबियंस की तरह ही, लेकिन अंतर क्या होता है, इनके पास भी दो एट्रिया है, एक वेंट्रिकल है, पर इनके पास जो वेंट्रिकल है, जैसे ये दो चैम्बर हुए और ये वेंट्रिकल हुआ, तो ये वेंट्रिकल जो है वो पार्शियली पार्टीशन होता है, मतलब थोड़ा सा ये बटा हुआ होता है, आधा बटा हुआ होता है। अगर ये पूरा हो जाता तो यहाँ पे चार चैम्बर्स बन जाते। तो रेप्टाइल्स के केस में ये थ्री चैम्बर तो होता है, इनका हृदय तीन चैम्बर वाला ही होता है, लेकिन इसमें जो वेंट्रिकल है वो आधा बढ़ चुका होता है, पार्शियली पार्टीशन होता है। तो ये चीज आप ध्यान में रखिए, in reptiles ventricle is incompletely partition, ठीक है। उसके बाद क्रोकोडाइल, क्रोकोडाइल की बात करते हैं, है तो ये रेप्टाइल, ये भी रेप्टाइल्स की कैटेगरी में आता है, होना चाहिए इसके पास थ्री चैम्बर्ड हार्ट, लेकिन होता है इसके पास फोर चैम्बर्ड हार्ट। तो ये एक एक्सेप्शन है, एक्सेप्शन के बारे में कुछ नहीं किया जा सकता, आपको सिर्फ ये याद रखना है कि क्रोकोडाइल के पास चार चैम्बर वाला हार्ट होता है। कैसा हार्ट होता है? जैसे हमारे पास है, हमारे पास जैसा हार्ट होता है वैसे ही क्रोकोडाइल के पास भी होता है चार चैम्बर वाला। पक्षियों के पास, क्रोकोडाइल के पास और मैमल्स के पास, इन तीनों के पास होता है four chambered heart. Four chambered heart कहने का मतलब है दो ऑरिकल और दो वेंट्रिकल, दो आलिंद और दो निलय, ठीक है। ये ध्यान में रखिए, फोर चैम्बर्ड हार्ट किसमें किसमें पाया जाता है। फोर चैम्बर्ड हार्ट होता है क्रोकोडाइल में और बर्ड्स में और मैमल्स में। अब मैमल्स में कई लोगों को ये भी नहीं पता होता है मैमल्स में एक्चुअली में कौन से जीव आते हैं। तो जितने भी स्तनधारी हैं वो मैमल्स हैं, ये विविपेरस होते हैं, कुछ मैमल्स ओविपेरस भी होते हैं, तो वो एक क्लासिफिकेशन का क्राइटेरिया नहीं है। जितने भी स्तनधारी है जो अपने बच्चों को दूध पिलाते हैं, जिनके पास मेमोरी ग्लैंड होता है, दे ऑल आर मैमल्स, ठीक है। तो मैमल्स में आपके आसपास जो कैटल्स हैं, जो गाय हैं, भेड़ हैं, बकरियां हैं, ये सब मैमल्स में आ जाते हैं। हम भी मैमल्स हैं, मैमल्स हम इसके अंदर प्राइमेटा कैटेगरी में आते हैं, बंदर भी मैमल है। तो वो आप जब आप एनिमल का किंगडम का क्लासिफिकेशन पढ़ते हैं तो वो और डिटेल में आपको समझ में आता है। यहाँ पे सिर्फ आपको ये याद रखना है, एक बार और समराइज कर देती हूँ ताकि आप भूले नहीं। फिशेस के पास होता है टू चैम्बर, जितने भी वर्टिब्रेट्स होते हैं, सबसे पहला लाइन याद रखना है, जितने भी वर्टिब्रेट्स होते हैं उनके पास मस्कुलर चैम्बर्ड हार्ट होता है, ठीक है। मसल से बना हुआ चैम्बर्ड हार्ट होता है। और चैम्बर्ड में दो तरह के चैम्बर होते हैं, एक ऑरिकल होता है, एक वेंट्रिकल होता है, एक आलिंद होता है, एक निलय होता है। उसके बाद फिशेस, एम्फीबियंस, रेप्टाइल्स और क्रोकोडाइल, बर्ड्स, मैमल्स, इनमें किस कितने चैम्बर्स हैं वो याद रखना है। फिशेस में दो चैम्बर्ड हार्ट होता है, एम्फीबियंस में तीन चैम्बर्ड हार्ट होता है, रेप्टाइल्स में थ्री चैम्बर्ड हार्ट होता है। लेकिन रेप्टाइल्स के केस में जो लास्ट वाला चैम्बर है यानी वेंट्रिकल वो पार्शियली पार्टीशन होता है, मतलब आधा वो बढ़ चुका होता है, आधे भाग में वो बढ़ चुका होता है, आधे, आधा हिस्सा जो उसका दो भाग में बढ़ चुका होता है, ठीक है। मतलब थोड़ा सा ये चार चैम्बर होने ही वाला था पर हुआ नहीं है, लेकिन क्रोकोडाइल थोड़ा ज्यादा डेवलप्ड रेप्टाइल है तो उसके में चार चैम्बर्ड हार्ट देखने को मिलता है। बर्ड्स है उनमें फोर चैम्बर्ड हार्ट देखने को मिलता है और मैमल्स है उनमें फोर चैम्बर्ड हार्ट देखने को मिलता है। बस ये, बस इतनी सी चीजें आपको ध्यान में रखनी है। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। आप बस ये याद रखते हैं तो आपको याद रहेगा कि कितने प्रकार के दिल होते हैं। बस यही टाइप्स हैं हार्ट के, कितने चैम्बर्स हैं उसी के बेसिस पे हम हार्ट को अलग-अलग तरीके से क्लासिफाई करते हैं। सो that is all. उसके बाद हम नेक्स्ट देखेंगे कितने तरह के सर्कुलेशन होते हैं।